पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उसके अलावा भी, भी कई सारे विद्रोह हुए थे, जैसे धार्मिक विद्रोह, जनजातीय विद्रोह, ठीक है। तो उन सबके कारण भी मैंने आपको बताया। और इसके अलावा इसी श्रृंखला में मैंने आपको जो पूर्वी भारत के जितने भी विद्रोह हुए थे उनके बारे में सारी जानकारी दे दी। जो सात आठ इंपॉर्टेंट विद्रोह थे तो वो कौन कौन से थे, उनके क्षेत्र कौन से थे, उनके लीडर्स कौन से थे, वो सब मैंने आपको बताया और उनके कारण कौन से थे, जो कि यही तीन चार पॉइंट्स हैं जो सभी विद्रोह से रिलेटेड उनसे पूछे जाते हैं। तो आज इस वीडियो में अपन जो पश्चिम भारत के विद्रोह हैं वो, इसके अलावा जो दक्षिण भारत के मतलब जो बाकी जो बाकी क्षेत्र है जहां भी जो revolts हुए थे वो सारे हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम पश्चिम भारत के विद्रोह देखते हैं। तो उनमें जो भील विद्रोह था उसका रीजन क्या था, वो खानदेश क्षेत्र है जो पश्चिम भारत का, उसमें ये हुआ था। भील जो कम्युनिटी थी वो किसान कम्युनिटी हुआ करती थी, खेती करते थे ये लोग। तो वह इस इस विद्रोह का जो लीडर था उसका नाम था सेवाराम, ठीक है। तो कारण क्या था, चूंकि ये किसान होते थे और जब ब्रिटिशर्स नई भू राजस्व नीतियां अपनाते हैं, नए नए रूल्स बनाते हैं जो लगान की वसूली करने के लिए, तो उससे परेशान होकर ये जो भील लोग होते हैं ये रिवोल्ट कर देते हैं, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा कि इसका क्षेत्र कौन सा था, खानदेश रीजन, और नेता कौन था, सेवाराम, ओके, ठीक है। और नेक्स्ट जब हम रिवोल्ट देखेंगे तो हम बात करेंगे कच्छ विद्रोह के बारे में। तो जो कच्छ का एरिया होता वहां पे उस समय राजा था राजा भारमल, ठीक है। तो राजा भारमल को ब्रिटिशर्स अपने राज्य से हटा देते हैं, अपदस्थ कर देते हैं, ठीक है। तो सीन ऐसा होता है कि अठारह सौ छब्बीस के आसपास जब अंग्रेज बर्मा युद्ध में बिजी होते हैं, आसाम को अनेक्स कर रहे होते हैं, तो उस टाइम इनका ध्यान थोड़ा उस कच्छ के एरिया से हट जाता है और फोकस हो जाता है आसाम के साइड में। तो उस मौके की नजाकत का फायदा उठाते हुए ये जो वहां का राजा भारमल होता है वो विद्रोह कर देता है कि जिससे उसे उसका राज फिर से वापस मिल जाए। तो वो तो ठीक है, जब तक ब्रिटिशर्स वहां पर नहीं होते हैं तब तक उसका विद्रोह चलता रहता है, और जैसे ही ब्रिटिशर्स वापस आते हैं अठारह सौ छब्बीस के बाद में, तो ये लोग दोबारा राजा भारमल को उसकी सीट से हटा देते हैं और कब्जा कर लेते हैं। तो इस तरीके से कच्छ रिवोल्ट को ये लोग शांत करते हैं। उसके बाद इसके बाद तीसरा जो रिवोल्ट हम पश्चिमी भारत में पढ़ेंगे वो था वाघेरा रिवोल्ट। तो जो वाघेरा विद्रोह हुआ था वो विद्रोह हुआ था गुजरात के ओखा मंडल में, ठीक है, गुजरात के ओखा मंडल में हुआ था। पर्पस वही था, ये लोग भी जो वहां के लोग थे वो ब्रिटिश शासन से परेशान थे, तो उसी के अगेंस्ट ये लोग विद्रोह करते हैं। आप देखोगे कि जो टाइम पीरियड है, मैंने ज्यादातर में लिखी नहीं है, इन सब की भी ऐसी ही टाइम पीरियड है। अठारह सौ सत्रह से स्टार्ट होता है, उन्नीस से खत्म होता है, फिर अठारह सौ पच्चीस में होता है, फिर अठारह सौ छत्तीस में होता है, फिर छियालीस में होता है। तो ये एक्चुअली होता है रिवोल्ट, फिर दबाते हैं, फिर कुछ दिन बाद होता है, फिर दबा देते हैं। तो इस तरीके से इसके time line is not so important. क्या क्या पूछा जाएगा आपसे, एरिया, नेता कौन से थे और कारण क्या थे। तो कई बार वो आपको मैच कराने के लिए पूछ लेते हैं, इधर विद्रोह देंगे उसका नेता देंगे, आपको मैच करना रहेगा, इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे, ठीक है। तो वाघेरा विद्रोह देख लिया आपने कि ओखा मंडल हुआ था गुजरात में, और ये लोग ब्रिटिशर्स से की जो पॉलिसीज थी उनका शोषण से परेशान थे। इसके अलावा जो कोली विद्रोह था ये बहुत इंपॉर्टेंट था, जो कोली राइजिंग था। तो जो कोली लोग होते थे तो वो लोग कौन थे, ये लोग जो है पश्चिमी घाट की एक पहाड़ी जनजाति हुआ करते थे, ठीक है। तो एक्चुअली जब ब्रिटिशर्स ने मराठा साम्राज्य को कैप्चर नहीं किया था उस टाइम ये मराठा साम्राज्य में दुर्ग के सेनापति हुआ करते थे, ठीक है। तो दुर्ग में सेनापति होते थे, एक लड़ाकू कम्युनिटी हुआ होती थी, आप समझ ही सकते हो जब सेनापति हैं। तो जब मराठा साम्राज्य का विलय हो जाता है ब्रिटिश साम्राज्य में, तो उसके बाद इन लोग के पास कोई काम नहीं होता, ठीक है। तो ये लोग खाली होते हैं, बेरोजगार होते हैं, अब क्या करा जाए, तो बेरोजगारी से तंग आके ये लोग रिवोल्ट कर देते हैं। ऑब्वियसली मतलब आप देखो ना, एक आप जैसे आपकी जॉब है, ठीक है, और किसी की वजह से जॉब चली जाए तो आपको वो खटकेगा ना। तो अब इनको ये लगता था कि अगर हम आज इस दशा में हैं, हमारी नौकरी गई है, हम बहुत बुरी हालत में हैं, तो उस सब की वजह कौन है, अंग्रेज, ठीक है। तो इसलिए बेरोजगारी से तंग आके ये लोग विद्रोह कर देते हैं, और इनका भी विद्रोह चलता रहता है टाइम बाय टाइम। जैसे अठारह सौ चौबीस में ये लोग पहले विद्रोह करते हैं तो पच्चीस में दबा दिया जाता है, फिर इसके बाद अठारह सौ उनतालीस में पूना का जो क्षेत्र है उसके आसपास विरोध विद्रोह करते हैं, तो ये अठारह सौ पचास तक ऐसा चलता रहता है, और और अठारह सौ पचास में फाइनली इसको सप्रेस कर दिया जाता है, कोली विद्रोह। और ये लोग जो है भील जो है ना, ये भील इसके पड़ोसी हुआ करते थे, तो ये लोग भील को भी सपोर्ट करते हैं, ये लोग रामोसी कम्युनिटी थी उसको भी सपोर्ट करते हैं, ठीक है। ऐसे जो रामोसी विद्रोह हुआ था ये भी पश्चिमी घाट की पहाड़ी जनजाति है, ठीक है। तो उसमें क्या था कि ये जो ये जनजाति जो थी, तो ये लोग भी जैसे ये लोग दुर्ग में सेनापति हुआ करते थे, ऐसे ही जो रामोसी लोग होते थे ये मराठा साम्राज्य में पुलिस का काम करते थे, ठीक। तो इनके पास भी सेम चीज है, जब मराठा साम्राज्य ही खत्म हो गया तो इनकी नौकरी भी चली जाती है और ये लोग भी क्या हो जाते हैं, बेरोजगार। अब चूंकि बेरोजगार होते हैं, काम नहीं होता, तो बस क्या है, रिवोल्ट कर दो। और जिन लोगों के पास थोड़ी बहुत जमीन जायदाद भी होती है तो वो बेचारे लगान देने में परेशान थे, तो इसलिए ये लोग विद्रोह कर देते हैं। और जो ये रामोसी विद्रोह था उसका लीडर कौन था, चित्तूर सिंह। ये इंपॉर्टेंट है, आप ये याद रखिएगा, ठीक है। मैंने इनके लीडर्स जो कोली साम्राज्य जो विद्रोह हुआ था उसके भी लीडर्स जो है अभाऊ सरे, चिमनाजी यादव और बापू भंगरिया, ये भी इंपॉर्टेंट, आप नोट डाउन कर लेना। भाऊ सरे, चिमनाजी यादव और बापू भंगरिया, ये तीनों किससे संबंधित है, कोली विद्रोह से। और चित्तूर सिंह किससे संबंधित है, रामोसी विद्रोह से। ओके, इसके बाद हम बात करेंगे गडकरी और सावंतवाड़ी विद्रोह से। तो गडकरी कम्युनिटी थी, ये भी आ, मराठा साम्राज्य में सैनिक होते थे, दुर्ग के में आ, लोग रक्षा करते थे, सेम जैसे रामोसी थे या कोली थे, ऐसे ही गडकरी भी एक लड़ाकू कम्युनिटी थी और ये मराठा साम्राज्य में सैनिक हुआ करते थे। तो इनकी भी नौकरी चली जाती है, बेरोजगार होते हैं। तो इनका लीडर कौन होता है? बाबाजी अहिरेकर। ये लोग भी कुछ टाइम बाद तंग आके ये लोग भी हथियार उठाने को मजबूर हो जाते हैं, गडकरी। और ऐसी ही सावंतवाड़ी सेम कहानी है, और आसपास साथ में ही लोग विद्रोह करते हैं अठारह सौ चौवालीस के आसपास। और सावंतवाड़ी के जो लीडर होते हैं वो होते हैं फोन सावंत, ठीक है, फोन सावंत, इतना ही है, इसलिए मैंने साथ में ही लिख दिया लीडर। गडकरी के लीडर कौन थे? बाबाजी अहिरेकर, और सावंतवाड़ी के फोन सावंत, ठीक है। अठारह सौ चौवालीस में ये विद्रोह हुआ था, गडकरी और सावंतवाड़ी। तो इसके बाद हम साउथ इंडिया के विद्रोह को देखते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे विजयनगर साम्राज्य की। तो विजयनगर साम्राज्य में ये जो विजयनगर साम्राज्य था, उस समय जो नदर्न सरकार पड़ता है ना, उसके वेस्टर्न पार्ट में ये साम्राज्य हुआ करता था। तो आपको पता होगा नदर्न सरकार जो जो उड़ीसा का तटीय क्षेत्र है, है ना, ऐसे कहां पर जो ऐसे आता है ना उड़ीसा का ये, तो इस पार्ट में ऐसे यहाँ पे नदर्न सरकार ये हुआ करता था। तो यहाँ पे विजयनगरम साम्राज्य था। तो, तो सत्रह सौ पैंसठ में ये रिवोल्ट होता है। इसमें क्या होता है कि यहाँ का जो राजा होता है उसको अंग्रेज बोलते हैं कि आप की जो आर्मी है, जो सेना है, उसको छोड़ दो, आर्मी आप नहीं रख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आप तीन लाख रुपए दीजिए हमको, ईस्ट इंडिया कंपनी बोलती है ऐसे। तो इसके अपोज में ये यहाँ का जो राजा होता है वो विद्रोह करता है और, और उसको वहां के जो उसकी प्रजा होती है उसका सपोर्ट मिलता है। तो इसलिए वहां के नागरिक और राजा मिलके इस विद्रोह को अंजाम देते हैं, ठीक है। विजयनगरम साम्राज्य इस कहाँ कब हुआ था ये? सत्रह सौ पैंसठ में। इसके बाद हम पोलीगार विद्रोह के बारे में देखेंगे। ये जो पोलीगार थे ये दक्षिण भारत में जो जमींदार हुआ करते थे उनको पोलीगार बोलते थे, ठीक है। और इनके पास छोटी आर्मी हुआ करती थी, ठीक है। आपको पोलीगार के बारे में मैंने जब हैदर अली और टीपू टीपू सुल्तान के बारे में बताया था तब मैंने बताया था कि पोलीगारों का दमन करते हैं ये लोग, कौन? हैदर अली और टीपू सुल्तान। क्योंकि इनके पास आर्मी होती थी, ये लोग आर्मी रखा करते थे, तो ये लोग कई बार अपने एरियाज में विद्रोह किया करते थे, तो उनको भी कंट्रोल किया था टीपू सुल्तान और हैदर अली ने। तो जब ये ब्रिटिशर्स मैसूर राज पे कैप्चर कर लेते हैं, कब्जा कर लेते हैं, तो ये लोग भी वो जो भू राजस्व नीति होती है उसके उससे असंतुष्ट होके ये लोग अंग्रेजों के अगेंस्ट विद्रोह कर देते हैं, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, पोलीगार विद्रोह कहां पर था? साउथ इंडिया का विद्रोह है, ठीक है। और भू राजस्व नीति से आ, ये लोग असंतुष्ट थे। और पोलीगार कौन होते थे वो भी याद याद रखिएगा, ये लैंडलॉर्ड होते थे जिनके पास छोटी आर्मी हुआ करती थी, ठीक है। और पोलीगारों का दमन किसने किया था? मैसूर के जो राजा हुआ करते थे टीपू सुल्तान और हैदर अली। ओके, इसके बाद जो तीसरा साउथ इंडिया का रिवोल्ट था वो वेलू थम्पी विद्रोह, दीवान वेलू थम्पी विद्रोह। तो ये जो त्रावणकोर रियासत हुआ करती थी, इसको सब्सिडी जो सहायक संधि में साइन मिला लिया था अंग्रेजों ने, ठीक है। त्रावणकोर के साथ सहायक संधि का समझौता हुआ था, सब्सिडरी अलायंस बना लिया था इसको। तो उसके बाद जो वहां पे जो उनका ब्रिटिश रेजिडेंट हुआ करता था तो वो काफी ज्यादा परेशान करता था। मैंने बताया ना बंगाल के टाइम में भी यही हो रहा था, ठीक है। तो जब मीर जाफर को बना दिया था तो वो मीर जाफर परेशान हो गया, ब्रिटिश वाले कभी कुछ मांगते कभी कुछ मांगते, तो फिर उसने भी ऐसे विद्रोह करने की कोशिश की तो मीर कासिम को बना दिया। तो ऐसे यहाँ पे होता है कि त्रावणकोर जब सहायक संधि साइन कर लेता है तो ये लोग बहुत मिसमैनेजमेंट करते हैं, बहुत परेशान करते हैं वहां पे लोगों को। तो उस चक्कर में जो वहां उस त्रावणकोर का दीवान हुआ करता था वेलू थम्पी, वो त्रावणकोर की जो प्रजा थी उनके साथ मिलकर विद्रोह कर देता है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, वेलू थम्पी कहां से संबंधित है, त्रावणकोर से, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे रंपा विद्रोह की। तो ये जो रंपा कम्युनिटी थी, ये जो तटीय आंध्रा है, कोस्टल आंध्रा है, वहां पे जो हिली ट्राइब्स थी, पहाड़ी जनजाति थी, तो ये लोग भी ब्रिटिशर्स की जो एक्चुअली क्या होता था, ब्रिटिशर्स उस टाइम कुछ नए फॉरेस्ट रेगुलेशंस लाते हैं, जंगल के कानून लेकर आते हैं, तो उसकी वजह से इनके ऊपर कई सारे प्रतिबंध लग जाते हैं। भाई ये लोग तो जनजातीय लोग थे, हजारों साल से ये लोग पूरी तरीके से जंगलों पे डिपेंड थे, और सडनली आप रूल लगा देते हो, कानून लगा देते हो कि आप उधर नहीं जा सकते, आप इधर नहीं जा सकते, तो ऑब्वियसली इनको ये लोग तो रिवोल्ट करेंगे ही। भाई जो चीज इनकी हजारों साल से आप सडनली उसे छीन लोगे तो, और वो और वो भी ऐसी चीज जिसपे वो पूरी तरीके से डिपेंडेंट हो, तो वो वो इसलिए उन्होंने फिर विद्रोह कर दिया, ठीक है। तो आप याद रखिएगा रंपा विद्रोह क्यों हुआ था, फॉरेस्ट लॉस और भू राजस्व की वजह से, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे उत्तर भारत के विद्रोह की। तो उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे wahabi andolan. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, this is very important, ठीक है। ये एक धार्मिक आंदोलन था, है ना, ये एक धार्मिक आंदोलन था, मैंने कल ये बताया था आपको। मुस्लिम संप्रदाय से संबंधित तीन धार्मिक आंदोलन थे, जिसमें दो मैं आपको बता चुका हूं, और ये wahabi andolan, इसका हेडक्वार्टर कहां पर था, पटना। पटना में इसका हेडक्वार्टर था wahabi andolan का, और इस आंदोलन के नेता थे सैयद अहमद राय बरेली वाले, ठीक है। तो बस आप modern history में दो सैयद अहमद के बारे में पढ़ेंगे, एक राय बरेली वाले और दूसरे जो थे अलीगढ़ वाले। तो अलीगढ़ वाले के बारे में आप पढ़ोगे जब मॉडर्न एजुकेशन के बारे में बताऊंगा आपको बहुत ही जल्दी। तो ये जो थे रायबरेली वाले, इनका संबंध wahabi andolan से है, ओके। तो ये जो wahabi andolan शुरू हुआ था, इसका पर्पस ये था कि जो वेस्टर्न इफेक्ट है, जो जो पाश्चात्य संस्कृति का इफेक्ट मुस्लिम संप्रदाय में आ गया है, तो उस उन कुरीतियों को इस्लाम से दूर करना मेन ही था, इस्लाम का प्यूरिफिकेशन करना, इस्लाम को शुद्ध करना, तो ये इसका पर्पस था। तो ये क्या चाहते थे, पहली बात तो ये जो सऊदी अरब के अब्दुल वहाब तथा दिल्ली के शाह वली उल्लाह से प्रभावित थे, ठीक है। तो ये देख रहे हो अब्दुल वहाब, इसलिए शायद इसका नाम wahabi andolan था। तो सऊदी अरब के अब्दुल वहाब थे, इनके जो थिंकिंग थे उनसे बहुत प्रभावित थे और मोहम्मद साहब के समय के इस्लाम को स्थापित करना चाहते थे, मतलब ये प्योर इस्लाम की बात करते थे, ठीक है, और इस्लाम के पश्चिमी प्रभाव को समाप्त करना, ओके। और इन्होंने जो पंजाब का जो सिख संप्रदाय था उसके खिलाफ जिहाद शुरू किया था, जो जिहाद की घोषणा की थी इन्होंने, वो सबसे पहले सिख संप्रदाय के खिलाफ की थी पंजाब में, ठीक। और ये सब होते होते फिर जो है अठारह सौ उनचास में इनका मेन टारगेट हो गए थे अंग्रेज, जो कि उनको ये लगा था कि ये जो अंग्रेजों की नीतियां हैं, अंग्रेजों की पॉलिसी है, उनकी एजुकेशन है, ये सब चीजें हमारे इस्लाम को पवित्र कर रही है। तो इसके बाद इनका मेन टारगेट अंग्रेज हो गए थे अठारह सौ उनचास के बाद से। तो ये wahabi andolan है शॉर्ट में, ओके। अभी इसके बाद kuka andolan बचा हुआ है तो वो अभी हम कर लेते हैं, ओके। इसके बाद बात करेंगे kuka andolan. ये उत्तर भारत का दूसरा मुख्य आंदोलन था। तो इसमें क्या था कि ये जो आंदोलन हुआ था इसका मुख्य एरिया था पश्चिम पंजाब, वेस्टर्न पंजाब में ये जो kuka andolan हुआ था। तो इसका पर्पस क्या था, ये एक्चुअली इनके लीडर थे भगत जवाहर मल, ठीक है। इनका जो नेतृत्व थे, जिन्होंने इसकी स्टार्टिंग की थी, तो वो थे भगत जवाहर मल। इनको सियान साहब भी बोला जाता था, ठीक है, सियान साहब। और इनका मुख्य उद्देश्य था जो सिख धर्म में जो कुछ कुरीतियां थी इनको लगती थी उसको हटाना और सिख धर्म का शुद्धिकरण करना, एक्चुअली धार्मिक शुद्धिकरण आंदोलन था, ठीक है। तो जो सिख संप्रदाय में उस समय जो जाति व्यवस्था थी उसको हटाने के लिए और मांसाहार को कम करने के लिए, डिक्रीज करने के लिए, मांसाहार की प्रवृत्ति को कम करने के लिए, शराब हो गया, नशा हो गई, उन सबको खत्म करने के लिए ये आंदोलन स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और जो महिलाएं उस समय देखो, उस टाइम में महिलाओं की दशा बहुत ही खराब थी, उनको बाहर तक जाने की छूट नहीं हुआ करती थी, ठीक है, शिक्षा की छूट नहीं थी, पढ़ने पढ़ाई लिखाई नहीं कर सकते थे। तो वो इस आंदोलन का एक ये भी पॉइंट था कि वो महिलाओं को मुख्य धारा में शामिल करना चाहते थे, ठीक है। तो एक तरीके से जब इसकी शुरुआत हुई थी तो ये धार्मिक आंदोलन था, धार्मिक शुद्धिकरण आंदोलन, कौन सा, kuka andolan. लेकिन इसके बाद जो भगत जवाहर मल के जो उत्तराधिकारी थे राम सिंह कूका, तो वो क्या होता है कि वो इस आंदोलन को धार्मिक से राजनीतिक स्वरूप देते थे, ठीक है। और ये राजनीतिक स्वरूप दे देते हैं और ये अंग्रेजों के खिलाफ यहां से अपनी लड़ाई स्टार्ट कर देते हैं। पर उसका कारण क्या था कि चूंकि अठारह सौ उनचास में डलहौजी जब पंजाब प्रांत पर अधिकार कर लेता है, देखो ना अठारह सौ उनचास में डलहौजी ने पंजाब पे अधिग्रहण कर लिया था, तो उसके बाद से जो ये आंदोलन होता है कूका, वो उसका जो स्वरूप होता है वो धार्मिक से राजनीतिक में परिवर्तित हो जाता है। और उसको कौन लीड करते हैं? राम सिंह कूका। तो राम सिंह कूका और भगत जवाहर मल दोनों ही इसके नेता रहे थे kuka andolan के। तो आप इसको जरूर याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है रिवॉल्ट ये वाला भी, wahabi andolan के तरीके से ये जो ये जो kuka andolan था ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो इस तरीके से इन दो वीडियोस में, जो पिछला वीडियो है और ये वीडियो, इन दोनों को मिला के जितने भी revolts थे वो सारे खत्म कर लिए हमने। और I hope आपको इसके बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं परेशान करेगा एग्जाम में। जितने कोई भी रिवोल्ट से पूछा जाता है क्वेश्चन तो आपको इसमें से निश्चित रूप से मिल जाएगा। सब कुछ पढ़ाया है, बहुत अच्छे से समझाया है, आप इनके नोट्स बना लीजिएगा। जैसे जैसे मैंने लिखा है तो कम शब्दों में आप वैसे ही लिखना, लंबी कहानी लिखने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर ज्यादा लिखोगे तो उतना ही मुश्किल होगा आपको रिवाइज करना। और आप चाहे जितना पढ़ लो, आखिरी जो एक महीना होता है उसमें रिवीजन ही आपका सिलेक्शन कराता है। तो आप जितने अच्छे से पहले पढ़ोगे उतने ही आपको कम टाइम लगेगा आगे रिवाइज करने में, है ना। आप ये समझ लो, आप कितना भी पढ़ते रहो, अगर आप रिवाइज करते टाइम भी आपको उतना ही पढ़ना पड़ रहा है तो आपका फिर सिलेक्शन बहुत मुश्किल है। तो आप अपनी पढ़ाई इस तरीके से करिए, ऐसे करिए कि आखिरी में आपको पढ़ने के लिए बहुत कम बचे। आप चीजों को शॉर्टलिस्ट करते जाओ, जो चीजें ऐसी हैं जो बिल्कुल आप भूलोगे नहीं उनको मत लिखो नोट्स में, उनको बिल्कुल स्किप कर दो। जो चीजें आप भूलते हो, जो इंपॉर्टेंट, आप सिर्फ उनके नोट्स बनाइए। आपके कोई भी सब्जेक्ट के नोट्स बीस पच्चीस पेजेस से ज्यादा नहीं होने चाहिए, जिससे कि आप लास्ट में रिवाइज कर पाओ। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं हो कि पंद्रह बीस में बना रहे हैं तो आप सब छोड़ते जा रहे हो, वो भी नहीं करना है। सॉलिड प्रिपरेशन करनी है, सॉलिड स्ट्रेटजी बनानी है, ठीक है। तो ये करेंगे। और अब नेक्स्ट जो वीडियो मैं अपलोड करूंगा कल ही, तो उसमें मैं जो सामाजिक और धार्मिक सुधार के लिए जो आंदोलन चले थे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है modern history का, उससे काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। राजा राममोहन राय के बारे में, ईश्वरचंद्र विद्यासागर के बारे में, सती प्रथा उन्मूलन कैसे हुआ था, है ना, विधवा विवाह उन्मूलन कैसे हुआ था, जो उस टाइम के समाज में जो कन्या हत्या की जाती थी, बाल विवाह होते थे, उस सबको कैसे किस तरीके से रोका गया, तो वो सभी जो सुधार थे, पुनर्जागरण का काल है, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो से पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको कैसा लगा प्लीज मुझे जरूर बताइएगा। आपके कमेंट्स नहीं आ रहे हैं, आप जो लोग भी मेरे वीडियोस देखते हो रेगुलरली, प्लीज आप कमेंट जरूर करो। इसके अलावा अगर जो लोग समीक्षा अधिकारी की जो परीक्षा भी आठ अप्रैल को हो रही है, तो अगर आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो तो मेरा जो ग्रुप है टारगेट U P P S C R O A R O, उसको ज्वाइन कर लीजिए। उसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। और ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care.